अगर आप अभी तक अपना मकान नहीं खरीद पाएं हैं और खरीदना चाहते हैं तो अब आपका ये सपना साकार होने वाला है दरसल मोधिस सरकार फ्लाइट लेने या मकान का नर्मान करने पर भी आर्थिक मदद दे रही है सरकार की तरफ से शुरू की गई इस योजना को जवर्दस रेस्पॉंस मिला है इस योजना के तहट मोधिस सरकार एक निश्चित इंकम ग्रूप में आने वारे परिवारों को होम लोन पर सबसीड़ी दे रही है अब इस सरकार अलग-अलग इंकम ग्रूप के हिसाब से 267,000 तक की सबसीड़ी देती है साल 2016 में लोन की गई प्रधान मंत्री आवास योजना की डेड़ लाइन को मार्च 2019 रखा गया था अब इस योजना की डेड़ लाइन नजदीक होने पर उमीद की जा रही है कि मोदी सरकार प्रधान मंत्री आवास योजना के तहत मिलने वाली सबसीड़ी को बढ़ा कर 2022 तक जारी रख सकती है सरकार की तरफ से सबसीड़ी की मियाद बढ़ाने पर विचार जा जा रहा है अगर ऐसा हुआ तो इसका फाइदा उन लोगों को मिलेगा जो अभी तक मकान नहीं खरीद पाए है 6 लाग से 12 लाग सालाना आमदनी वाले 107 स्क्वाइर मीटर यानी 1722 वर्क फीट वाले घट पर सबसीड़ी ले सकते हैं वहीं 12 से 8 लाग सालाना आमदनी वाले 200 स्क्वाइर मीटर यानी 213 वर्क फीट वाले घट पर सबसीड़ी ले सकते हैं